आजाद हिंदुस्तान लाइव सच के साथ थाना प्रभारी बलजित सिंग विसेन ने कहा रतनेश पारासर ने आईडी बनाकर ओंकारिश्वर मंदिर में कैर ब्रह्मनों के द्वारा दर्शन कराने पर प्रतिबंद लगाने अन्नी समुदाई के विरुद गलत मैसेज वाइरल कर समाज के लोगों को आपस भलकाने का क्र को इस बारे में लेके आए कि जो आरोपी पकड़ा है वो बाल वाड़ी को बेस्याद हम बोल रहा है हरी जन समाज को बदनाम कर रहा है भील समाज को बदनाम कर रहा है कहर समाज को बदनाम करते जा रहा है तो एसे आरोपी को पकड़ के उसको कड़ी सी कड़ी सजा दे और उसको फासी की सजा होना चीए कि आज किसी की बेन बेटी तरप नजर उठा के नहीं देखे और किसी के बारे में गलत नहीं देखे चाहती हूं कि इसका जुलुस निकाला जाए और फुलिस को भी धन्नवात और मिडिया वाले को भी धन्नवात मेरे नाम से फेस्बुक पर करने के लिए और बलाई समाज और बील समाज के बारे में कुछ गलत कमेंट्स कर रहा था और उमकारशवर में जो बालवाडी छेत्र है बालवाडी छेत्र को उसने वेश्यावरत्ती के नाम से संभोधित पिया और कहा गया है कि बालवाडी छेत्र वेश्यावरत्ती का धं प्रवभ करवाने की मांग की जिसे पिछले 24 गंटे से भी कम समय में माननिया टी आई साप ने ओम कर सब्सक्राइब साब जो है मानदाता टी आई साब विशें साब उन्होंने 24 गंटे के अंदर एसे उस आरोपी को घरफतार किया है और अपनी कस्ट्री में लेकर उससे पुस बहुत बहुत धन्यवाद परकट करते हैं और आगे से विसेन साब से सीख लेकर जो आलसी अधिकारी कर्मचारी है वो भी उनसे सीख लेकर क्रिमिनलों को जल्द से जल्द पकड़ने की कारवई करें और उन लोगों को सलाखे के पीछे भीज़ाने की कोशिश करें जो हमारे साब ने किया है बहुत ही स्राणी कारी किया है कि 24 गंटे में ऐसे आरूपी को पकड़ा आपका परिछे मैं सोचल एक्टिविस्ट दिव्यांग दोनों पेरों से दिव्यांग अंतिम शिटोले बढ़वा से हूं मैं अपनी वाइट हमारे यहां स्थानी लोगों के द्वारा एक अपरात की सूचना यहां पर करवाई गई थी जिसमें धिल, समाज और कहर समाज और अन्मे समाज के लोगों द्वारा एक आविदन के साथ चिकायत की लिए थी कि एक जुट्ति द्वारा एक अग्यात फेस्बूक आईडी बन करके और कुछ अनर्गल बाते उस पर लिखी के लिए जिस पर हमारे द्वारा तद्वारा एक सो अठाल ही एक सो अठासी पांसो पांसो दो पांसो साथ आईडी सी का अपरात बंजी बर्द करके इंवस्टिकेशन में लिया गया था जिसके साथ ही आज बलाई समाज के जो ह गरत अब शब्दों का इस्तमाल किया है फेस्बूक आईडी पर इन दोनों ही मामलों में अपराट बंजी बंद करके इंवस्टिकेशन किया गया तो पाया गया कि स्थानी निवाशी परतनेश पारशर जो है इसके द्वारा ही जो है एक खरजी आईडी और स्वयम की होगा कारवाई करके कुछ समाज के महिलाएं भी हाई थी बिल्कुल बालवाडी शेत्र की हमारी कुछ माता बहने थाने बढ़ाई थी जिनके बारा भी यहीं मांगी थी कि आरोपी जिसमें इस प्रकार से करत किया है गलत शब्द लिखें समाज महिलाओं के समच में उस पर सकते सकते कारवाई किया यह समी ने हम से मांध किया है मेरे द्वारा सभी वाश्वस्त किया गया है कि इस प्रकार से जो भी कोई गलत काम करेगा उसके गृद्ध हमारे जो भी कानोनी शक्तियां हैं हम उसका पूरा प्रयोग करके और उसके गृद्ध सकते से सकते कारवाई प्रयाद करें